जय हिंद किसान भाइयों, ये है नामधारी की तिरालीस नंबर pattagobhi. वर्तमान समय में यह बरसात के मौसम के लिए एकमात्र अगेती प्रजाति है, जिसकी नर्सरी शुरुआती जुलाई या कहीं-कहीं अंतिम जून से भी शुरू कर देते हैं। पिछले कई दिनों से इस प्रजाति को लेकर किसानों के कमेंट और सवाल आ रहे थे। नए किसान या जिन्होंने इसे कभी नहीं लगाया है, उनके मन में इसको लेकर कई सारे सवाल और शंकाएँ हैं। इस वीडियो के जरिए आज हम उन्हीं सवालों के जवाब जानेंगे। जो किसान भाई अगेती शब्द को लेकर कन्फ्यूजन में हैं, वो अपना भ्रम दूर कर लें। एन एस तिरालीस भारत की एकमात्र pattagobhi है जो सबसे आगे चलती है। बस इतना समझ लें कि इसके साथ किसी अन्य प्रजाति की नर्सरी और पौधरोपण करके आप इससे पहले और इससे ज़्यादा उत्पादन नहीं ले सकते, क्योंकि जिस भीषण बारिश और तापमान में यह खेत में खड़ा रहता है, pattagobhi की किसी और प्रजाति के बस की बात नहीं है। जो किसान इससे परिचित नहीं हैं उन्हें मेरी बात पर कम भरोसा होगा, पर जो किसान इसकी खेती करते हैं वो अच्छे से जानते हैं इसके बारे में कि किस प्रकार एन एस तिरालीस pattagobhi की अगेती खेती करने वाले किसानों की मजबूरी है। किसान भाइयों, अगर आपको ageti pattagobhi ki kheti करनी है तो आप एन एस तिरालीस ही लेंगे, भले ही यह चौड़े हेड वाली प्रजाति है, गोल हेड वाली प्रजाति की तुलना में देखने में सुंदर नहीं है, तो भी जब पूरे मंडी में यही pattagobhi दिखेगी तो खरीदार और व्यापारी मजबूरी में इसे ही खरीदेगा। दूसरा, नामधारी कंपनी अपने बेजोड़ क्वालिटी के बीजों के लिए जाना जाता है। अब इसे आप नामधारी कंपनी का एटीट्यूड कहें या फिर नामधारी का अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी पर घमंड कि यह कंपनी अपने बीजों के प्रचार प्रसार के लिए एक भी कर्मचारी नहीं रखती, फिर भी इसके बीज धड़ल्ले से बिकते हैं। चाहे नामधारी का पाँच सौ पचासी टमाटर हो, आठ सौ बासठ भिंडी हो, एन एस बाईस pattagobhi या फिर एन एस तिरालीस pattagobhi हो, किसान इसे मांगते हैं, इसलिए डीलर की मजबूरी है कि नामधारी कंपनी के बीज वो मंगाए। किसान भाइयों, अब आते हैं अपने मूल विषय पर कि नए किसानों के मन में एन एस तिरालीस को लेकर क्या सवाल और शंकाएं हैं। तो सबसे पहला सवाल जो किसान करते हैं कि इसकी नर्सरी हम अगेती में कितने आगे कर सकते हैं। देखें किसान भाइयों, पाँच छः साल पहले हमारे यहाँ के कुछ किसान इसकी नर्सरी सी एफ एल पंद्रह बाईस के साथ बीस जून में भी करके सफल हो जाते थे, परंतु पिछले दो सालों से मौसम में होते लगातार परिवर्तन की वजह से अगेती नर्सरी वाली फसल में लाल फंगस लग जा रहा है, जिसकी वजह से फसल ख़राब हो जा रहा है, जबकि एक जुलाई वाली नर्सरी में ऐसी समस्या नहीं आई। इसलिए इस बार हमारे यहाँ के किसान इसकी नर्सरी जुलाई से ही शुरू करेंगे। आप अपने यहाँ pattagobhi की अगेती में जिस भी प्रजाति की नर्सरी करते हैं उससे पंद्रह दिन आगे इसकी नर्सरी शुरू कर सकते हैं। अब दूसरा सवाल जो अक्सर किसान भाई करते हैं कि चपटे हेड वाली एन एस तिरालीस ही क्यों, इसके साथ क्या कोई गोल हेड वाली अन्य प्रजाति भी चलेगी? तो इसका सिंपल जवाब है नहीं, क्योंकि जिस भयंकर उमस भरी गर्मी और बरसात को झेलते हुए यह खेत में खड़ा रहती है, pattagobhi की किसी अन्य प्रजाति के बस की बात नहीं है। किसान भाइयों, हमने अगेती में एन एस तिरालीस के साथ pattagobhi की कई प्रजातियों की नर्सरी कराई, पर कोई भी इससे पहले और इससे ज़्यादा उत्पादन नहीं दे पाया।
आप नोट करके रख लें, हमने जिन प्रजातियों की नर्सरी इसके साथ कराई उनमें हाईवेज की चेकमेट, नोबेल की स्पीडान, सेमिनिज की सेंट, सकाटा का प्यूमा, रिजवान का फ्लोरिश, नामधारी की एक सौ तिरासी। यही नहीं, गर्मी की टॉप प्रजातियों एन एस बाईस और Indam 296 का भी इसके साथ ट्रायल कराया, पर किसी में भी बरसात के मौसम में एन एस तिरालीस के पहले हेड नहीं बना। तीसरा सवाल जो अक्सर किसान भाई पूछते हैं कि यह पौधरोपण के कितने दिन बाद कटाई के लिए तैयार हो जाता है। तो किसान भाइयों, हर जागरूक किसान भाई को किसी भी प्रजाति को लगाने से पहले यह सवाल ज़रूर पूछना चाहिए, क्योंकि कंपनी जितना समय कटाई के लिए बताती है उतने समय में कोई भी फसल आम तौर पर आपके खेत में तैयार नहीं हो पाती। कंपनी एन एस तिरालीस के बारे में कहती है कि यह पचपन से साठ दिन में कटाई के लिए तैयार हो जाएगा, पर असल में यह आपके खेत में सत्तर दिन के आसपास लेता है कटाई के लिए तैयार होने में, यदि आप अच्छे से करते हैं तो। किसान भाइयों, अब चलते हैं चौथे सवाल की ओर। कुछ किसानों के मन में यह शंका भी रहती है कि क्या एन एस तिरालीस मेरे ज़िले या प्रदेश में भी सफल होगा। तो देखें किसान भाइयों, यह कोई फूल गोभी की फसल नहीं है जो जरा सा तापमान बढ़ने और घटने से ख़राब हो जाए, या फिर मेरे ज़िले या प्रदेश में सफल है तो आपके ज़िले या प्रदेश में सफल नहीं होगा। आप निश्चिंत रहें, पत्ता गोभी की फसल तापमान बढ़ने और घटने से फूल गोभी की तरह विशेष रूप से प्रभावित नहीं होती। यह आपके ज़िले और प्रदेश में उतना ही बढ़िया होगा जितना कि मेरे यहाँ। दूसरे नामधारी कंपनी भी इसे पूरे साउथ ईस्ट एशिया के लिए सूटेबल बताती है। मतलब यह हमारे देश की बात छोड़ो, यह विदेशों में भी सफल है। इसलिए किसान भाइयों, आप निश्चिंत होकर अगेती में इसे अपने खेत में लगाएं। इसके अलावा यदि आपका कोई और सवाल हो या मेरे लायक कोई सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।